ठंड के मुसम में तमाम कोशीजियों के बाद भी कई बार समझोता करना पड़ता है और नय चाते हुए भी कई काम करने पड़ते हैं लेकिन अब बहुत सारे गैजट्स बाजार में मुझूद हैं जो ठंड में सब्वर या काम के दोरन रहत दे सकते हैं ये गैजट्स आपके बारे पर करम कपड़े पहले लो लेकिन हाथ का लगातर ठंड की जिकायत करते रहते हैं क्लब्स पहले कर कीबूर्ड पर काम करने में बहुत प्रेशानी होती है तो इसके लिए बाजार में हीटिंग गलप्स आ चुके हैं इनका इस्तमाल करने के लिए यूएसबी से पाव जाकेट ले सकते हैं हिटिंग एलिमेंट से बनी यह जाकेट ठंड में के मोसम में आपको कर्मी का अहसास करेगी और इसमें आर्टिफिजल इंडिजनिस का भी उपयोग किया गया है जो बाहर की परतिक्रिया को जल्दी से सीखने और वातवर्ण पर परतिक्रिया देने की शम्ताद देता है इसकी सैटिंग को इसके एप या एलेक्षा की मदद से बदल सकते हैं नेक्स्ट हीटिंग कप वार्मर आता है कम्पिटर लैप्टोर पर काम करते हुए अगर आप चाते हैं कि आपको उठकर जाना ना पड़े तो ये हीटिंग कप आपके चाय सूप वार्टर को USB से पावर देकर वहीं पर करम कर देगा नेक्स्ट आता है एलेक्टिक फूट वार्मर मैट ठंड के मोसा में लोग अकसर इस बत की सिकायत करते हैं कि उनके पाओं हमेसा ठंडे रहते हैं एक फूट वार्म फ्लोर मैट है इस मैट को पिजली से कनेक्ट कर पाओं के नीचे रख सकते हैं इसे पैरों में को गर्महट मिलती है मैट के लावा इस तरीके के मोज़े भी मिलते हैं जो आप खरीच जकते हैं सर्दियों में PC पर काम करना बहुत मुस्किल होता है इसके लिए आप हेटिंग माउस पैड का यूज कर सकते हैं यह माउस पैड यूजर के हाथों में दीरे दीरे इन्वरेड करमी देता है अगर आप ठंड के मौसम में कहीं घूमने जा रहे हैं और साथ में आप चाय या कौफी ले जाना चाते हैं तो यह मग आपके काफी काम आ सकता है यह लिक्विड को करम रखने में काफी देर तक मदद करता है और इसको आप USB से या कारजर चारजर की मदद से चार्ज करके काफी देर तक यूज कर सकते हैं नेक्स राता है लंच बोक्स वारमार यूज़ब से गरम होने वाले यह लंच बोक्स आपके खाने को गरम रखता है इसको आप PC, Laptop, USB चारजर की मदद से संचालित कर सकते हैं सर्दियों में खाना का गरम करने रखने के लिए यह एक अच्छा विकल्प है तो इन सब प्रोड़क्ट्स को आप डिस्क्रिम्शन में दिए लिंक से खरीच सकते हैं आगे ने वाले और नए स्मार्टफून की जानकरी के लिए सब्सक्राइब वाला रेड बटन को प्रेस करें और साथ में बैल आइकन को भी तबाया मिलता हूँ आपको एक और नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन